तो दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ English कोर का जो syllabus है सेशन 2023 और 24 के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। तो ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिए, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों पेपर का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरीके से होने वाला है, जो सौ नंबर है आपके English के वो कैसे बंटने वाले हैं वो देखते हैं सबसे पहले। तो सेक्शन ए जो होगा आपका दोस्तों रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का होगा, जो छब्बीस नंबर का होगा, ठीक है। सेक्शन बी जो होगा दोस्तों आपके पेपर का वो राइटिंग स्किल होगा तेईस नंबर का। सेक्शन सी जो होगा लिटरेचर होगा, उसमें इकतीस नंबर के क्वेश्चन होंगे। तो ये जो तीन सेक्शन है ये मैंने आपको बताई, ये थ्योरी के हैं, यानी इसको आपको रिटर्न में देना है, ठीक है। ये आपको लिखना है, अस्सी नंबर का ये हो गया आपका टोटल, ठीक है। बाकी के जो बीस नंबर बचते हैं दोस्तों वो लिसनिंग और स्पीकिंग स्किल जो होगी उसका असेसमेंट होगा, ठीक है, कि आपकी बोलने की स्किल कैसी है, लिखे सुनने की स्किल कैसी है, ठीक है। आपको फिर एक और project भी बनाना पड़ेगा। तो ये सब मिला के बीस नंबर का ये हो गया। तो ये जो पूरा टोटल है आपका ये सौ नंबर का बनता है, ठीक है, क्लास इलेवेंथ के लिए। अब दोस्तों देख लेते हैं कि सबसे पहले Mid term जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कौन कौन सी बुक से कौन कौन से लेसन आने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको हॉर्नबिल यहाँ देख रही होगी टेक्स्ट बुक के नीचे, तो उसमें lesson one the portrait of a lady, poem one a photograph, lesson two we were not afraid to die if we can all be together, ठीक है, lesson three discovering Tut the saga continues, और पोएम टू द लेबर्नम टॉप। ये जो मैंने आपको लेसन्स और पोएम बताई ये हॉर्नबिल वाली बुक से आ रही है, ठीक है। अब नीचे आपको स्नैपशॉट का दिख रहा होगा, उसमें lesson one the summer of the beautiful white horse, lesson two the address, lesson three mother's day. ये तीन लेसन आपके स्नैपशॉट की बुक में से आ रहे हैं। तो ये जो मैंने अभी आपको लेसन बताए यही लेसन आपको Mid term exam के लिए प्रिपेयर करना है दोस्तों। अब रीडिंग स्किल की बात करें तो उसमें आपको पता है पैसेज आएगा, अनसीन पैसेज, फैक्चुअल हो सकता है, डिस्क्रिप्टिव हो सकता है, बड़ा लिटरेरी कोई हो सकता है, ठीक है। अनसीन पैसेज होगा, ठीक है, जो आपने पहले कभी देखा नहीं होगा, केस स्टडी वाले पैसेज होंगे। अब क्रिएटिव राइटिंग स्किल की बात करें दोस्तों तो उसमें शॉर्ट कॉम्पोजिशन में क्या आएगा, क्लासीफाइड एडवर्टीजमेंट्स, जो विज्ञापन होते हैं वो आएगा, पोस्टर डिज़ाइन करना आपका आएगा, ठीक है। स्पीच राइटिंग में दोस्तों आपको 120 से 150 शब्दों में जो है स्पीच को ही लिखना होगा, ठीक है, टॉपिक आपको वहाँ दिया होगा। फिर एक डिबेट राइटिंग है दोस्तों, उसमें भी वर्ड लिमिट उतनी ही है और ये भी आपको टॉपिक वहाँ पे डिबेट का दिया जाएगा पेपर में, ठीक है। फिर ग्रामर में दोस्तों क्या क्या टॉपिक आ रहा है, गैप फिलिंग आ रही है, ठीक है, आपको रिव्यू करना होगा जो टेंस होते हैं, जो क्लॉज होते हैं, ठीक है, उसका फिलिंग द ब्लैंक्स आपको करना होगा। रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस, जो जंबल सेंटेंस होते हैं, ठीक है, उनका आपको रीऑर्डर करके एक करेक्ट जो सेंटेंस बनाना होगा। तीसरा है दोस्तों ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस, ठीक है, सेंटेंस का ट्रांसफॉर्मेशन आपको आना चाहिए, ठीक है।
तो ये जो अभी मैंने आपको इतना syllabus बताया है दोस्तों, ये Mid term exam का syllabus है। इंटरनल असेसमेंट का यहाँ पे और अच्छे से दे रखा है। लिसनिंग स्किल का जो असेसमेंट होगा वो पाँच नंबर, स्पीकिंग स्किल का जो होगा वो भी पाँच नंबर, ठीक है। प्रोजेक्ट आपका पाँच नंबर और वाइवा आपका पाँच नंबर, ये टोटल मिला के टोटल बीस नंबर होते हैं आपके, ठीक है। प्रोजेक्ट का टॉपिक बहुत आसान रहता है, आपको टीचर बता देंगे, ठीक है, उसी से फिर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। आपने प्रोजेक्ट बनाया तो उसमें क्या क्या आपने किया, उसी से रिलेटेड, ठीक है दोस्तों। तो ये जो मैंने आपको syllabus बताया है कब तक करना है आपको, फिफ्टींथ ऑफ सितंबर, यानी कि अब आपके पास एक महीना भी नहीं बचा है, ठीक है। अ-, अभी से अगर मैं देखूँ तो पंद्रह सितंबर तक आपको इसे कंप्लीट करना है, फिर आपको रिवीजन करना है syllabus का, फिर आपका Mid term exam होगा, ठीक है, और Mid term exam में इतना ही syllabus आने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब अगला देखते हैं दोस्तों Mid term exam के बाद आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो टेक्स्ट बुक में देखते हैं दोस्तों, हॉर्नबिल में आपको poem number three the voice of the rain, poem number four childhood, lesson number four the adventure, lesson five silk road, poem five father to son. ये जो मैंने आपको पोएम्स और लेसन बताई ये हॉर्नबिल में आपको पढ़ना है Mid term exam के बाद। फिर स्नैपशॉट में दोस्तों दो लेसन है, लेसन नंबर फोर बर्थ और lesson five the tale of Melon city, ठीक है दोस्तों। अब अनसीन पैसेज आपको पता है वो भी आएगा रीडिंग स्किल में, अनसीन केस बेस्ड पैसेज आएगा, ठीक है। साथ ही साथ एक नई चीज़ क्या है यहाँ पे, वो है नोट मेकिंग एंड समराइजेशन। आपको नोट मेकिंग आनी चाहिए, ठीक है। पैसेज की आपको वर्ड लिमिट यहाँ दे रखी है, दो सौ से ढाई सौ वर्ड का पैसेज होगा, उसमें से आपको नोट मेकिंग करनी है, ठीक है। फिर क्रिएटिव राइटिंग स्किल में दोस्तों शॉर्ट कॉम्पोजिशन में वही है, एडवर्टीजमेंट और पोस्टर डिज़ाइन, स्पीच और डिबेट, ठीक है। ग्रामर में भी वो दोस्तों वही चीज़ें हैं, गैप फिलिंग है आपकी, रीऑर्डरिंग है और सेंटेंस का ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है। ये आपको Mid term के बाद ही पढ़ना है। इंटरनल असेसमेंट का मैंने आपको बता दिया, लिसनिंग स्किल पाँच, स्पीकिंग स्किल पाँच, प्रोजेक्ट और वाइवा टोटल दस नंबर। तो ये जो मैंने आपको दोस्तों syllabus बताया Mid term से पहले का भी और Mid term के बाद का भी, ये पूरा जो कंप्लीट syllabus है दोस्तों ये आपका कब तक ख़त्म होना चाहिए, तीस इकतीस जनवरी तक, इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आपको ये पूरा syllabus करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके प्रैक्टिस के कुछ टेस्ट होंगे, ठीक है। उसके बाद जो आपका मेन एग्जाम है एनुअल स्कूल एग्जाम, उसमें ये पूरा syllabus आने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने syllabus देख लिया होगा अच्छी तरीके से और आपको समझ में आ गया होगा। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.